कि नमस्कार दोस्तों आप सभी लोग का हमारी यूटूब चैनल वाटर ग्यान में फिर से बहुत-बहुत स्वागत है अज हम लोग से लेड़ बहुत इंपोर्टेंट पॉइंट को डिसकस करेंगे पॉइंट है वाट चैक्स तू बी डन बिफोर वी स्टार्ट सेंट्रिफिग्वल पॉप को स्टार्ट करने से पहले हम इंप क्या-क्या चैक्त करना बहुत जरूरी होता है उसके बारे में हम लोग को इस वीडियो में जानकरी प्राप्त होगी कोई भी जब हम कर चुके होते हैं उसका maintenance करने के बाद हम यह क्या चेक करना उसको भी हम लोग इस वीडियो में जानेगा तो आईए दोस्तों वीडियो को जल्दी से शुरू कर लेते हैं वीडियो बहुत इंटरस्टिंग और helpful होने वाली है इसलिए वीडियो के साथ अन तक आप लोग बन मोटर विद रेस्पेक्ट टू पॉप ठीक है तो आईए हम लोग इस पॉइंट को एक ड्रोइंग से समझते हैं तो ड्रोइंग आप लोग के सामने है इस ड्रोइंग में हमने हम और मोटर को दिखाया है ठीक है और यह है बेस फ्रेम तो जैसे की बेस वोल्ट टाइटनेस तो हमारा जो ये फ्रेम का जो बोल्ट है, foundation बोल्ट, इसकी tightness चेक होनी बहुत ज़रूरत है, ठीक है, और इसके साथ साथ जो हमारा फ्रेम के साथ जो बोल्ट connected है, जैसी कि ये pump end का, और ये motor end का after alignment, ये चेक करना बहुत ही ज़रूरी है, इसके साथ साथ हमारा motor का with respect to pump, ठीक हमें motor का alignment with respect to pump हमें करना होगा, तो alignment हमारा बहुत important चीज़ है, इसलिए alignment का चेक होना बहुत ही ज़रूरी होता है, ठीक है दोस्तों, प्रसे करता हूं ये point, first point जो है, ये आप लग अच्छे समझ गया होंगे, अब हम लोग चलते हैं, अपने second point के तरफ, second point है, all the suction and discharge end of pump fittings must be complete in all respect, and all the fastness must be tightened and proper gasket must be there between the flanges, तो pump का जो suction में जो fittings है, and discharge में जो fittings है, ये एकदम complete होना चाहिए as per drawing, ठीक है दोस्तों, क्योंकि drawing में हमारा जो mention क्या है, वो हमारा requirement है, इसलिए वो होना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है, और जितने भी fasteners, यानि कि bolt nut हमारे use किये होगे हो, वो की tight होने चाहिए, और जितने भी flange joint है, उसमें हमारे gasket must होने चाहिए, और bolt हमारा proper tight होने बहुत ही ज़रूरी है, मैंने एक वीडियो बने हुआ है, जिसमें हमने knowledge about pump suction and discharge fittings के बारे में discuss किया है, उस वीडियो का भी link में इस वीडिय बाक्स में डालोंगा, उसको भी आप लोग देख लीजेगा, वी बहुत helpful होने वाली है, next point है दोस्तो, power supply to motor to be checked in no load condition, that is pump and motor should not be in coupled condition, मतलब हम जो power supply motor को देंगे, और motor को जब run करेंगे, initial में, तो वो हमारा pump के साथ जो couple नहीं होना चाहिए, ठीक है, यानि को no load condition में ही motor को हम लोग चेक करेंगे, ताकि हमें पता चले कि motor हमारा सही है, और इसमें हमारा कुछ problem नहीं है, ठीक है दोस्तो, यह बहुत important है, इसको drawing समझते हैं, यह से coupling मैंने दिखाए वह है drawing में, इसमें अभी हमने fastness नहीं लगाए है, यानि coupling के नहीं लगाए है, इसका मतलब चा नहीं गूमेगा, ठीक है दोस्तो, तो इसी condition में हमें motor को power supply करके motor को check करना होता है, ठीक है दोस्तो, next point है, बहुत important point है, direction of rotation of motor as per pump to be checked, हमें motor का जो rotation, जो है direction, वो pump का जो requirement है, वो होना बहुत ही ज़रूरी है, माल लीजे हमारा pump का requirement है clockwise, जो normally देखने को मिलता है, तो motor का rotation भी clockwise होना चाहिए, अगर वो anti-clockwise हो जाएगा, तो हमें pump से output नहीं मिल पाएगा, इसलिए direction of rotation, motor is very important, ठीक है, last point है, gland packing और mechanical seal to be checked, हमरे pump में gland packing arrangement होता है, या mechanical seal arrangement होता है, अगर mechanical seal arrangement है, तो उसमें ज़र इंपोर्टेंट है, बट gland packing है, तो हमें, उसमें gland packing normally जो supply करते हैं, वो नहीं feel करके देते हैं, वो हमें gland packing एक box में supply कर देंगे, तो हमें gland packing को बरना बहुत जरूरी है, ठीक है, तो आएए इस point को भी हम लोग एक drawing से समझता है, ताकि अच्छे से clear हो जाए, ठीक है दोस्तों, तो आएए हम लोग इस चीज़ को drawing से समझते हैं, तो जैसी कि मैंने पहले बताया था कि जो power supply है, हम लोग मोटर को जो देंगे, तो मोटर में terminal box होती है, ठीक है, इसे हम लोग केवल connect करते हैं, ताकि हमारा power supply हो, तो जब हम लोग मोटर को initially check करेंगे, तो उस condition में हमारा जो क्या है, couple नहीं होना चाहिए pump के साथ, clear, यानि मोटर हमारा no load में ही run करके, हमें check करना होता है, ठीक है दोस्तों, clear, और हमें जब check करेंगे, तो direction जो है, rotation of motor, ये भी as per pump हमें check करना होता है, ताकि pump का जो direction required है, उसी direction में हमारा motor घुमें, ठीक है दोस्तों, ये बहुत important है direction of rotation, ठीक है, ये बहुत important point है, उसके बाद हमने बतायाते हैं कि gland packing और mechanical seal to be checked, तो हमारे pump में इस position में हमारा mechanical seal और gland packing का arrangement होता है, अगर mechanical seal है, तो उसे disturb करनी की ज़रोत नहीं होती है, लेकिन अगर gland packing arrangement होता है, तो इसमें clatten ring होती है, तो हमें gland packing जो rope होती है, वो company provide करती है, ठीक है, उसे नहीं लगाएंगे, तो हमारा जब suction में पानी आएगा, तो ये leak होने लगेगा यहां से, यसी मैंने आई रोग करके आप लोग को दिखाया है, इसलिए हमें gland packing को feel करना बहुत ही जुरूरी होता है, अगला point हम लोग देखते हैं दोस्तों, अगला point है बहुत important है, lubrication of pump and motor bearing is must, very important point है दोस्तों, lubrication हमारे को बहुत ही important है, क्योंकि अगर हम यह नहीं करेंगे, तो हमारा bearing failure होने के chances बहुत ही बढ़ जाते हैं, ठीक है, तो lubrication of pump and motor, दोनों condition में हमें यह दिखाया देने वाली बात है, अगर bearing हमारा double jet नहीं है, यानि double side से seal नहीं है, तभी हमें lubricant का use करना है, ठीक है, motor हो या pump हो, तो यह clear होना बहुत ज़रूरी है, तो किसी-किसी में grease use करना होता है, और किसी-किसी pump में oil का, ठीक है, तो lubrication is very important, लेकिन दिखाया देने वाली बात क्या है, कि हमें bearing के knowledge भी होनी चाहिए, कि उसमें double jet bearing है, या plain bearing है, तभी हमे lubrication का use करना होगा, pump and motor case में दोना हो, clear, next point है, after ever points, check couple pump and motor and rotate the shaft with hands, it should rotate freely, जहां दीजेगा दोस्तों, freely, ठीक है, without any obstruction, if rotates freely, put the coupling guard to its respective position, तो आईए इस point को हम लोग, drawing से समझते हैं, जहां दीजेगा word जो मैंने freely use किया है, तो drawing आप लोग के सामने है, तो जैसी कि मैंने बताया था है, कि pump half coupling and motor half coupling, अभी decouple condition में है, जब हम लोग इसको couple कर देंगे, यानि जैसे pin boost coupling मान लीजेए है, तो हम इसका pin को fit कर देंगे, तो यह हमारा couple हो जाएगा, तो हमें इस couple करने के बाद, अपने दोनों हातों से, इस coupling को पकड़के, pump को घुमाना है, ठीक है, और यह ध्यान देना है, कि यह एकदम freely rotate करनी चाहिए, must है एकदम दोस्तों, अगर freely rotate नहीं करेगी, तो कुछ से उच पॉलम है, तो हमें फिर उ लोगों clear हो गया होगा, जब यह free होगा, तो हमें clear हो जाएगी, हमें कोई पॉलम नहीं, तब हम लोग इसके उपर coupling guard जो होती है, इसमें fit कर देंगे, coupling guard बहुत important है दोस्तों, safety point of view से, इसे लगाना बहुत ही जरूरी अनिवार है, इसे लगना ही चाहिए, before we start the pump, हमें coupling guard ज है, ठीक है दोस्तों, यह safety point of view से बहुत ही important हो जाती है, ठीक है, असा गरता हूँ, यह सारे point जो अभी तक हमने discuss के, आप लोग समझ गें, अगला point है, check the tank level from where the pump will shut the water and in addition to that, proper packing support is must, ठीक है, तो हमें जिस tank में pump हमारा suction ले रहा है, उसको चलना स्विल हमें यह भी तो देखन है, क्या उस tank में फानी है भी या नहीं, अगर नहीं होगा, तो pump चलाने से भी क्या होगा, कुछ फैदा नहीं होगा, तो tank level हमारा को देखना बहुत जरूरी है, और piping support यह must है, यह पहली भी हम लोग चेक कर सकते हैं, अगला point open the suction valve of pump and do the priming, priming is very important, before we start the pump, ठीक है, of pump, during this the discharge valve must be in closed condition, और to be kept open not more than 10 to 50% of valve, यह point बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कि pump स्टार्ट करने से पहले हमें priming of pump करना बहुत जरूरी है, ठीक है, और तो discharge valve है, उसे हमें close करके रखना होगा, ठीक है, अगर छोटा discharge valve है, तो हम उसे close करेंगे, और बड़े साइज की valve है, तो हम उसे crack open कर सकते हैं, जैसे 10 to 15% ताकि जब pump चले तो pressure होने का हमको easily खोलने में दिक्कत ना है, तो priming is must, ठीक है, कोई भी pump को हमें start करने से पहले, ठीक है दोस्तों, जैसे मैंने बता, priming of pump is must, after priming now we can start the pump, ठीक है, इसके बाद हमनों pump को start कर सकते हैं, तो कुछ points को हमने डिसक किया है, दोस्तों, यह points को check करने से हमारा, जो pump को चलाने से पहले, तो हमें pump का performance में कोई दिक्कत नहीं आएगी, और चलाने को जबाद हमें कुछ parameters को note करना होता है, तो वो parameter जैसे pressure कितना develop किया है, temperature of bearings, drive side and nd side of both pump and motor and, ठीक है, वो दोनों check करना होता है कि temperature of bearing क्या है, इसके साथ साथ हम लोग को vibration भी check करना होता है, pump and motor का, drive and non-drive and का, और हमें current भी check करना होता है, कि motor के इतना current drop कर रहा है, यह बहुत ही important है दोस्तों, तो pump को जब हम लोग पहली वर चलाएंगे, तो यह कुछ points है दोस्तों, जिसे हमें जरूर ही check कर लेना चाहिए, और चलाने और यह कुछ parameters है, जिसे हमें जरूर नोट करना चाहिए, लेकिन मान लीजिए कि pump हमारा already बहुत सालों से चल रहा है, और हमें maintenance में लिया था, और maintenance के बाद हम लोग उसको अगर फिर से maintenance करने के बाद अगर उसको चालू करने जा रहे हैं, तो उस condition में हम इतनी points की check करनी की नहीं है, क्योंकि already हमने, जो points अभी discussed के रहे हो, तो उसमें से already पहले से है, ठीक है, तो उसको check करनी की जरूरत नहीं है, तो उस condition में हम लोग को कुछ limited points को check करनी की जरूरत है, जिसे हमको output मिल जाएगा, तो जैसे कि हम लोग उस condition में सबसे पहले क्या है, कि हम लोग alignment after maintenance, जो है, alignment जरूरत चेक कर लेना चाहिए, ठीक है, ठीक है, alignment बहुत ही important है जोस्तों, उसके बाद हम लोग को lubrication, जो है, pump कमेंटन्स किया, तो pump कहीं चेक करना है, और उसके बाद सबसे important, pump को start करने से पहले, हम क्या करना चाहिए, अभी हमने discuss किया है, last month, that is, हमें pump की priming जो है करना बहुत important है, ठीक है, तो priming करेंगे, उसके बाद ही pump को start करेंगे, तो यह सारे कुछ points है दोस्तों, जिसे हम लोग को ध्याम देना बहुत ही जरूरी है, pump को start करने से पहले, आसा करता हूं दोस्तों, इस जितने भी points हम लोग ने discuss किया है, आप लोग अच्छे से समझ ग होगा, वीडियो अच्छा लगा हो, तो like, share and subscribe जरूर करियाएगा, वीडियो के देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत भुत धन्नेवाद, नमश्क्राइबूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूद